जय हिंद दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग सरल रेखा में गति यानी कि motion in a straight line chapter के कुछ Numericals पढ़ेंगे। तो चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन है कि एक व्यक्ति 100 मीटर की दूरी 10 मीटर पर सेकंड की चाल से तथा इसके आगे की 100 मीटर की दूरी 5 मीटर पर सेकंड की चाल से तय करता है, व्यक्ति की औसत चाल ज्ञात करें। ठीक, दिया क्या गया है आपको कि जो व्यक्ति है वो पहले 100 मीटर की दूरी 10 मीटर पर सेकंड की चाल से तय करता है और फिर उसके आगे की 100 मीटर की दूरी 5 मीटर पर सेकंड की चाल से तय करता है। तो आपको इसकी औसत चाल बतानी है। ठीक, दूरी को हम मान लेते हैं x1 और x2। तो यहाँ पर हम लिखते हैं, तो x1 पहली दूरी आपकी क्या है, x1 है आपके लिए 100 मीटर और इसके बाद आपकी x2 क्या है, x2 भी आपकी 100 मीटर ही है। तो लिख लेते हैं दोनों को, x1 और x2 बराबर 100 100 मीटर। x1 भी आपकी 100 मीटर हो गई, x2 भी 100 मीटर। अब यहाँ पर जो पहले 100 मीटर दूरी तय करता है इसका वेग आपको दिया गया है यानी कि चाल 10 मीटर पर सेकेंड। तो यहाँ से चाल बराबर आपकी हो गई 10 मीटर पर सेकेंड। ठीक, इसे आप बी वन मान लीजिए, 10 मीटर पर सेकेंड। और इसी प्रकार जो आपकी बी टू है दूसरी चाल, वो है 5 मीटर पर सेकेंड। अब यहाँ से आपको क्या निकालना है, औसत चाल। ठीक, निकालना क्या है आपको इस, इन दोनों में औसत चाल। इसे आपका आप, आप कैसे निकालेंगे ये देखिए। सबसे पहले आप देखिए कि औसत चाल का फॉर्मूला क्या होता है। औसत चाल बराबर आपका होता है कुल दूरी बटे कुल समय। ठीक, कुल दूरी टोटल दूरी कितनी है और टोटल समय आपको कितना लग रहा है उसमें, उस दूरी को तय करने में। तो यहाँ से औसत चाल बराबर पहले कुल दूरी लिखेंगे। दूरी आपकी कितनी दी गई है, डिस्टेंस 100 मीटर यहाँ पर तय कर रहा है और 100 मीटर यहाँ पर तय कर रहा है, तो टोटल क्या हो गई, 100 प्लस दो सौ कितना होता है, 200। ठीक, 100 100 मीटर दो बार तय कर रहा है तो 200। अब बटे में क्या करना है आपको, कुल चाल लिखना, कुल समय लिखना है। समय आपको कहीं पर दिया नहीं गया है, तो समय बराबर आप क्या लगाएंगे, दूरी वाला फार्मूला, क्योंकि आपको यहाँ पर मीटर पर सेकेंड यानी आपको इसकी चाल दी गई है, आपको समय नहीं दिया गया है कि समय इसमें कितना लग रहा है। तो इसके लिए क्या करेंगे आप, समय बराबर होता है दूरी बटे चाल, तो आप दूरी और चाल वाला फार्मूला लगा देंगे। तो पहली दूरी बटे चाल है और ये है समय। ठीक, तो पहले दूरी कितना जा रहा है बटे में देखिए, क्योंकि यहाँ पर समय है तो आप इसे आप साइड में देखते रहिए, बटे में कुल समय। तो पहले 100 मीटर दूरी तय करने में कितना समय लग रहा है, तो पहले 100 मीटर दूरी करने में, तय करने में आपको दूरी बटे चाल समय लग रहा है। ठीक, समय बराबर दूरी बटे चाल, तो दूरी पहले कितनी गई आपने पहले समय में, 100 मीटर गए, और कितने वेग से गए यानी चाल कितना आपका है, 10 मीटर पर सेकंड।
दस। अब कुल आपको ये बोल रहा है कि कितना समय लग रहा है, तो आप दूसरे का भी समय जोड़े, क्योंकि इसमें आपने सौ प्लस सौ दोनों जोड़ा है तो दो सौ हुआ, तो दोनों की आपको निश्चित समय भी जोड़ना पड़ेगा। तो प्लस में अब दूसरा सौ मीटर तय करने में कितना वेग चल रहा है यहाँ पर, दूसरा सौ मीटर लिखा, अब कितने वेग से, पाँच मीटर पर सेकंड के वेग से चल रहा है। ठीक, इतना आपने अब किया, यहाँ से बराबर का चिन्ह लगाएंगे आगे यहाँ पर फिर से, और यहाँ से आप देखिए अब फिर से दो सौ हो गया आपका, बटे में क्या करेंगे आप, आप सौ को दस से भाग देंगे कितना बचेगा, एलसीएम भी लेकर कर सकते हैं, लेकिन आप सीधा भाग दीजिए, दस इक्कम दस, दस दहम्मा सौ, तो दस आएगा, सौ दस, और प्लस में ये आपका हो जाएगा, यहाँ से सौ को आप पाँच से भाग देंगे कितना हो जाएगा, सौ को पाँच से भाग देंगे तो बीस आ जाएगा, बीस आ गया, आ गया ना आपका। अब टोटल कितना हो गया, बीस प्लस दस इक्वल टू ऊपर आपका कितना है दो सौ, और नीचे कितना हो गया आपका बीस दस, बीस दस तीस हो गया, तो तीस, तीस इतना हो गया। अब यहाँ से आपका क्या हो गया, यही हो गया आपका आंसर। ठीक, दो सौ बटे तीस मीटर, यहाँ से मीटर पर सेकंड आपकी हो गई औसत चाल। एक बार आप फिर समझिए, सबसे पहले आपको क्या करना है, जो दिया गया उसे लिखना है। आपको दो दूरियां दी गई थी, दो बार आपने दूरियों को लिखा, और दोनों की चाल दी गई थी, यानी कितने समय में कितने मीटर पर सेकंड है, दोनों की चाल आपने लिखा। अब आपने क्या किया, औसत चाल बराबर कुल दूरी बटे कुल समय का फॉर्मूला, फॉर्मूला लगा दिया। आपको समय का यहाँ पर नहीं दिया गया, दिया गया था, माना कि कितना सेकंड लग रहा है जाने में, तो समय के लिए आपने समय बराबर दूरी बटे चाल का फॉर्मूला लगा दिया और सारे मान यहाँ पर रख दिए, आपको आंसर मिल गया। अभी आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, आगे बढ़ते हैं। सब क्वेश्चन जितने भी आपको दिए गए हैं यहाँ पर आप सब समझ जाएंगे, हंड्रेड परसेंट गारंटी है। यहाँ से देखिए दूसरा क्वेश्चन देखिए, सब आप समझ जाएंगे, थोड़ा आप धैर्य रखिए बस। देखते हैं यहाँ पर नेक्स्ट है, एक कण सरल रेखा में नियत चाल से, यानी नियत चाल चार मीटर पर सेकंड से दो सेकंड तक तथा इससे आगे नियत चाल छः मीटर पर सेकंड से तीन सेकंड तक गति करता है, कण की औसत चाल ज्ञात कीजिए। वही बात इसमें भी है, देखते हैं। सबसे पहले आपको क्या दिया गया है, नियत चाल बी वन, ठीक, बी वन बराबर चार मीटर सेकंड दिया गया है, चार मीटर पर सेकंड, बी वन बराबर चार मीटर पर सेकंड इतना दिया गया है। और आपको दिया गया है टी वन, यानी कि समय इसमें आपको दिया गया है, इसके पहले आपको समय नहीं दिया गया था, इसमें आपको समय दिया गया है। टी वन बराबर है आपका दो सेकंड, दो सेकंड। इसके बाद आपका बी टू दिया गया है, जो दूसरी चाल है, नीचे लिखते हैं बी टू दिया गया है छः मीटर पर सेकंड, छः मीटर पर सेकंड और टी टू दिया गया है आपका तीन मीटर, तीन सेकंड, इतना दिया गया है। देखिए सबसे पहले कुछ भी आपको नहीं करना होता है, कोई भी आपको प्रश्न मिलता है सबसे पहले आप देखिए उसमें लिखा क्या गया है, यानी कि दिया क्या हुआ है। तो आपको ये चार चीज़ें क्वेश्चन में मिल गई। निकालना क्या है आपको, निकालना है औसत चाल। औसत चाल का फॉर्मूला आपने देखा यहाँ पर, इसे आप याद कर लीजिए। औसत चाल बराबर होता है कुल दूरी बटे कुल समय। अब यहाँ से देखिए आपको दूरी तो दी नहीं गई है, नहीं दी गई है दूरी, कहीं पर दूरी का आपको जिक्र नहीं हुआ है, केवल आपको चाल दी गई है, समय दिया गया है। तो अभी आप यहाँ से दूरी भी निकाल सकते हैं। कैसे, आप जानते हैं कि समय बराबर दूरी बटे चाल होता है, तो चाल को आप तिर्यक गुणन करेंगे तो यहाँ पर चाल गुणे समय बराबर हो जाएगा दूरी। ठीक, चाल चाल गुणे समय या समय गुणे चाल एक ही बात होती है, बराबर दूरी। तो यहाँ से आप क्या करेंगे, दूरियाँ निकाल लेंगे। दूरी कैसे निकालेंगे, पहले आप दूरी पहली वाली हो जाएगी आपका, पहले आप पहले चाल और पहले समय से गुणा करेंगे। पहला चाल क्या है चार मीटर पर सेकंड और पहला समय है दो, तो पहले आप चार गुणे दो लिखेंगे। अब बराबर में आपको आ जाएगी पहली दूरी, ये है आपकी डी वन, डिस्टेंस वन। ठीक, पहली दूरी आपकी आ गई चार दूनी आठ मीटर, और इसी प्रकार दूसरी दूरी डी टू आपकी आ गई छः गुणे तीन, छः त्रिक अट्ठारह, छः गुणे तीन बराबर अट्ठारह मीटर। डी वन आपको मिल गया। देखिए अब देखिए अभी आप आपका बाकी कहाँ है, यहाँ पर क्या चीज़, तो औसत चाल बराबर होता है कुल दूरी, पहली दूरी मिल गई, दूसरी दूरी दूरी यहाँ से आपको कुल दूरी मिल जाएगी, कुल समय, पहला समय मिल गया, दूसरा समय मिल गया, तीनों चीज़ मिल गई। अब आप देखिए औसत चाल से क्या होगी, तो यहाँ से हम लिखते हैं औसत, औसत चाल बराबर कुल दूरी, दोनों को आप जोड़िए अट्ठारह, पहली है आठ मीटर, आठ प्लस अट्ठारह और बटे में कुल समय, पहले दूरी जाने में ले रहा है दो समय तो दो सेकंड, और दूसरे में ले रहा है तीन सेकंड, दो प्लस तीन, अट्ठारह आठ कितना होता है छब्बीस होता है, बटे पाँच, दो तीन दो पाँच हो गया। अब आप इसे काटेंगे या भाग देंगे तो यहाँ से आप साइड में इसे लिख लीजिए छब्बीस पाँच, तो पाँच पच्चीस पच्चीस, बचा कितना एक, तो यहाँ से दशमलव लगाकर दो यहाँ पर लिख देते हैं, जीरो बढ़ाते हैं यहाँ पर, पाँच दूनी दस, कट्टम कुट्टम कुछ नहीं बचा यहाँ पर। तो यहाँ से आंसर आपका क्या आ गया, यहाँ से इसको आप हल करेंगे तो आपको मिल जाएगा पाँच दशमलव दो। आप यहाँ से इसे आंसर भी लिख सकते हैं, आंसर आपका आ जाएगा answer equal to five point two metre per second. ठीक, आंसर आपका हो गया। एक दो क्वेश्चन और हैं, ये आपको आसान समझ में आ गया होगा। कुछ कुछ आपको नहीं करना है इसमें, सबसे काम बढ़िया वाला है। इस वाले फॉर्मूले को आप याद कर लीजिए और इस वाले फॉर्मूले को याद कर लीजिए, दो फार्मूला आप याद कर लीजिए। जितने भी क्वेश्चंस हैं अपने आप सब हल होते चले जाएंगे, आपको कोई भी दिक्कत लेने की ज़रूरत नहीं है। ठीक, फिर से इसे करते हैं साइड में। क्या किया हमने, जो भी चीज़ दिया हुआ था हमने उसे लिखा, लिखने के बाद क्या किया, उसी के मान को हमने क्या किया, रख दिया। औसत चाल बराबर, यहाँ पर देखिए औसत चाल बराबर कुल दूरी बटे कुल समय में, इसी में हमने रख दिया, सब काम हमारा हो गया। समझ में आ रहा होगा ऐसा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पांचों क्वेश्चन, पांच क्वेश्चन में टोटल हैं। पांच क्वेश्चन अगर आप देख लेंगे सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा। अगर हो सके तो आप कॉपी कलम लेकर इसे हल करना भी स्टार्ट कीजिए अपने बगल में, और वीडियो को भी देखते रहिए। ये क्वेश्चन है कि एक व्यक्ति, एक व्यक्ति स्थान ए से बी तक चार मीटर पर सेकंड की चाल से जाता है, ठीक, तथा बी से ए तक वापस छः मीटर पर सेकंड की चाल से आता है। औसत चाल ज्ञात कीजिए। ठीक, अब यहाँ पर आप एक चित्र देखिए, ये है ए और ये है बी। कहा क्या जा रहा है, ये व्यक्ति यहाँ तक गया और फिर से वापस यहाँ तक आ गया। ठीक, तो हम मान लेते हैं इस दूरी को, पूरी दूरी को, क्योंकि बराबर दूरी ये जा रहा है और उतना ही ये आ रहा है, बराबर है दोनों। तो हम क्या करते हैं, इसे मान लेते हैं दूरी एक और दूरी हो जाएगी हमारी एक्स। ठीक, एक्स या डी मान लेते हैं, डिस्टेंस, ये हो गई दूरी। अब क्या कह रहा है हमारा प्रश्नानुसार हम देखते हैं, दूरी आपको मिल गई, पहली भी दूरी यही है, दूसरी भी दूरी यही है। तो डी वन बराबर या हाँ चले डी वन बराबर डी और डी टू बराबर भी डी, ठीक, सेम सेम दूरियां हैं। अब यहाँ से देखिए ऊपर भी डी है नीचे भी डी है, तो दोनों हो गया। अब क्या कह रहा है, ए से बी तक, यहाँ से लेकर यहाँ तक चार मीटर पर सेकंड की चाल से आता है। तो अब यहाँ से आपको क्या दिया गया है, बी वन बराबर बी वन बराबर चार मीटर पर सेकंड, और वापस आते समय आपको दिया गया है बी टू, और बी टू आपको दिया गया है छः मीटर पर सेकंड, छः बी टू बराबर छः मीटर पर सेकंड। जाते समय चार मीटर से यानी धीरे धीरे गया, आते समय छः मीटर से आया। अब यहाँ से आप देखिए क्या करना है, इसमें भी आपको ज्ञात करना है औसत चाल। बहुत ही आसान है, बस देखते जाइए। इस बार आप फार्मूला लिखिए भी, अभी तक आपने फार्मूला देखा, अब आप फार्मूला लिखिए। औसत चाल बराबर क्या होता है, औसत चाल, औसत चाल बराबर कुल दूरी होता है, कुल दूरी बटे कुल समय। ठीक, यहाँ से अब देखिए आप जितने भी फॉर्मूले हैं उन्हें पहले आप याद कर लीजिए। औसत चाल वाला याद हो गया। इसी प्रकार आप जो समय बराबर दूरी से या चाल बराबर दूरी बटा समय होता है या समय बराबर दूरी बटे चाल, ये आप याद कर लीजिए, क्योंकि समय वाला आपको बहुत ही इसमें क्वेश्चन मिलने वाला है, ये आप जरूर याद कर लीजिए। ठीक, इसे आप याद कर लेंगे तभी आप क्वेश्चन को हल कर, हल कर पाएंगे। समय बराबर दूरी बटे चाल, समय बराबर दूरी बटे चाल और समय बराबर दूरी बटे चाल ही होता है। इसे आप स्क्रीनशॉट कर लीजिए या फिर याद कर लीजिए, बहुत ही बेटर होगा आपके लिए। अब नेक्स्ट देखते हैं आगे। अब कुल दूरी आपको निकालना है, औसत चाल आपको दी ज्ञात करना है। कुल दूरी आपको मैंने बताया कि डी, डी वन मतलब डी जाता है, डी आता है, तो डी प्लस डी, जाने आने का जो आपका रास्ता है डी प्लस डी हो गया, बटे में कुल समय। समय मैंने आपको पहले ही बताया, समय आप यहाँ से निकालेंगे दूरी बटे चाल से, इसे आप याद कर लीजिए, दूरी बटे चाल। दूरी कितना गया पहली बार में, डी वन बराबर आपको दिया गया है डी, दूरी गया ये डी बटे में चाल कितनी थी इसके जाते समय, चाल थी चार मीटर पर सेकेंड, बी वन यहाँ से आप देख सकते हैं चार मीटर पर सेकेंड, चार प्लस यहाँ से अब डी टू यानी दोबारा कितना गया, तो आपको पूरी निकालनी है समय ना, तो टी टू बराबर फिर हम यही रखेंगे, तो डी बटे छः, हल करेंगे इसे, डी प्लस डी कितना होता है टू डी, टू डी बटे अब यहाँ से तिरक गुणन करेंगे, छः तिरिक ये सॉरी छः इंटू डी छः डी प्लस चार इंटू डी तो चार डी हो गया, फोर डी यहाँ से हो गया, और इसके पूरे के बटे में एलसीएम आपको करना आता ही होगा, एलसीएम ही कर रहे हैं, छः चौक चौबीस। ठीक, फिर यहाँ से चौबीस ये चूँकि नीचे है तो देखिए यहाँ से अब क्या करेंगे हम, डी यहाँ से कर लेंगे कॉमन, कॉमन कर लेते हैं, तो यहाँ से ये हो जाएगा हमारा टू डी पहले दिया गया है, डी कॉमन करेंगे, डी कॉमन आ गया, कॉमन होने के बाद यहाँ से डी कॉमन हो गया, चार प्लस छः कितना होता है दस होता है, दस बचा, नीचे में क्या बचा हमारे पास चौबीस बचा, बचा डी से डी हमने यहाँ से कर दिया कैंसिल कर दिया, इसे आप देखते हैं डी से डी कैंसिल कर दिया, यहाँ पर डी कॉमन लिया तो यहाँ से चार छः बचा, यहाँ से चार और छः चार दस होता है, जोड़ ले दोनों को, नीचे चौबीस। अब ये हो जाएगा ऊपर चला जाएगा, ऊपर क्या होगा चौबीस क्यों चूँकि नीचे है, अब यहाँ पर ये जाएगा तो ऊपर चला जाएगा, तो तीसरे अंक वाली चीज़ ऊपर जाता है, तो ये हो जाएगा चौबीस दो गुणे चौबीस बटे दस, तो ये हो जाएगा अड़तालीस, अड़तालीस जो बटे दस है तो बटे दस। अब आप इसे भाग देंगे तो आपको एक आंसर मिल जाएगा अंत में, इसे आप सीधा आंसर के रूप में लिखिए, equal to four point eight metre per second.
कितनी आसानी से आपको आंसर मिल गया। कुछ नहीं करना है आपको, सिंपल सा मेथड है। केवल आपको क्या करना है, यहाँ पर दूरी आपको लिख लेना है डी डी एक्स एक्स, एक आपको एक समान दूरी मान लेनी है और इसे हल करते चले जाना है। इस सूत्र को याद कर लेना है और इस सूत्र को, दो सूत्र जहाँ पर आपको याद हो गए समझ लीजिएगा आपको किसी भी क्वेश्चन में दिक्कत नहीं आने वाली है। तीन क्वेश्चन हो गए, चौथा देखते हैं फिर पांचवा देख लेंगे, बस यहीं से हो जाएगा हमारा क्वेश्चन खत्म। चौथा है हमारा क्वेश्चन, एक कार सीधी सड़क पर 60 किलोमीटर की चाल से एक घंटा तथा इसके आगे 80 किलोमीटर की चाल से 30 मिनट गतिमान रहती है। कार द्वारा तय दूरी ज्ञात की तय दूरी तथा औसत चाल ज्ञात कीजिए। अब फिर से आप क्या करेंगे, पुराना चीज़ दिया क्या गया है, पहली चाल दी गई है बी वन बराबर आपको दिया गया है साठ किलोमीटर पर घंटा, साठ किलोमीटर पर घंटा, और टी वन बराबर दिया गया है आपको समय, समय दिया गया है क्या आपका, इसके आगे देखिए साठ किलोमीटर पर घंटा की चाल से एक घंटा, तो समय आपका दिया गया है पहले टी वन बराबर दिया गया है एक घंटा और बी टू आपको दिया गया है क्या, इसके आगे अस्सी किलोमीटर पर घंटा की चाल से, ठीक, बी टू आपको दिया गया है अस्सी किलोमीटर पर घंटा और आपको दूसरा समय दिया गया है तीस मिनट। तीस मिनट आप जानते हैं आधे घंटे के कहते हैं, तो हम लिख लेते हैं यहाँ से, क्योंकि घंटा में है ये, या हम या तो हम इसे मिनट में चेंज करें या फिर हम इसे भी सबको घंटा में लिखें। तीस मिनट को हम लिखते हैं घंटा में, तो ये हो जाता है एक बटे दो घंटा। हो गया इतना आपका। अब क्या करना है आपको, यहाँ से औसत चाल ज्ञात करनी है। औसत चाल ज्ञात करने के लिए जैसे अभी तक आपने देखते आए हैं वही आपको क्या करना है, बी वन दिया गया है यानी कि आपको चा, चाल दी गई है और टी वन दिया गया है। सबसे पहले आपको कहा गया है कि कार द्वारा तय दूरी, कुल दूरी कितना तय करेगी, तो आप लोग ये जानते हैं एक घंटा अगर जाएगी साठ किलोमीटर पर घंटा की रफ्तार से, तो पहले तो आपको ये डी वन जो है आपकी ये तय करेगी केवल साठ घंटा, साठ किलोमीटर पर घंटा है तो एक घंटे में साठ किलोमीटर जाएगी, और जो डी टू आपकी आ जाएगी ये हो जाएगी अस्सी किलोमीटर पर घंटा है तो आधे घंटे में, एक घंटे में अगर अस्सी किलोमीटर जाती है तो आधे घंटे में कितने किलोमीटर जाएगी, तो अगर जब एक किलोमीटर अस्सी सॉरी एक घंटे में अस्सी किलोमीटर जाती है तो आधे घंटे में इसका आधा जाएगी यानी कि चालीस आ गया। तो द्वारा तय दूरी तो आपका डी आ गया, टोटल डी, कुल डिस्टेंस साठ प्लस चालीस कितना हो गया, सौ किलोमीटर। अब यहाँ से औसत चाल पूछ रहा है, एक बार आप औसत चाल का फॉर्मूला बताइए, याद होगा आपको तो मैं लिख रहा हूँ, आप चेक कीजिए मैंने सही लिखा है या गलत लिखा है, इसे आप चेक कीजिए और बताइए कमेंट करके। औसत चाल बराबर कुल दूरी, कुल दूरी बटे कुल दूरी बटे कुल समय, ठीक, कुल समय हो गया। अब यहाँ से हम लिखते हैं इसे आगे। अभी हमें क्या क्या पता है, चाल पता है, दूरी पता है ना। चलिए जो अभी पहले पता है उसे आप लिखते हैं। दूरी क्या हुआ टोटल अभी आपका आ गई सौ किलोमीटर, सौ किलोमीटर दूरी आ गई हमारी। अब समय आपको निकालना है, समय आप कैसे निकालेंगे, देखिए समय आपको पहले से दिया है, निकालने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। पहले क्या दिया गया है आपको, पहले एक घंटा दिया गया है, फिर आधा घंटा दिया गया है। तो लिखते हैं one plus one by two equal to दो इक्के दो, सौ बटे क्या हो गया दो प्लस एक बटे दो, ठीक, बटे में दो आ जाएगा, इसे आप हल करेंगे तो। अब क्या करते हैं हम, यहाँ से तीसरे रंग की चीज़ ऊपर चली जाएगी तो दो गुणे सौ क्या हो जाएगा, ये अगर हम इसे क्या करेंगे ऊपर ले जाकर गुणा कर देंगे तो सौ दूनी दो सौ, दो सौ बटे दो एक तीन, ये हो गया हमारा आंसर। यानी कि हमारा आंसर आ गया दूसरा आंसर इक्वल टू दो सौ बटे तीन मीटर पर second, kilometre sorry kilometre per second per hour, छाछठ किलोमीटर लगभग रफ्तार से इसकी औसत चाल रहेगी, ठीक, पर सेकंड बोल रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए चार क्वेश्चन हो गए, समझ में आ रहा है कि नहीं ये भी आप वीडियो खत्म होने के बाद कमेंट जरूर कीजिएगा, क्योंकि खत्म होते होते आपको ये समझ में आ जाएगा, ये मेरी आशा है आपसे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक कार दो स्थानों के बीच, देखिए एक कार दो स्थानों के बीच पहली आधी दूरी साठ किलोमीटर तथा शेष आधी दूरी चालीस किलोमीटर की चाल से तय करती है। कार की औसत चाल ज्ञात कीजिए। अभी आपने इसके पहले दूसरे क्वेश्चन में देखा था या तीसरे क्वेश्चन में कि जो क्वेश्चन था उसमें ए बी आपने बनाया था, क्योंकि उसमें दूरी दी नहीं गई थी तो ए बी हम बनाते हैं। ए से मान लीजिए बी तक ये कार आपकी आती है, आधी दूरी, पूरी दूरी मान लीजिए है डी, तो आधी दूरी क्या हो जाएगी, आधी हो जाएगी डी बाई टू। तो डी बाई टू क्या करती है, ये साठ किलोमीटर पहले तय करती है, फिर चालीस किलोमीटर तय करती है। लिखते हैं क्या क्या दिया गया है आपको। पहले आपको दिया गया है बी वन, बी वन बराबर आपका दिया गया है साठ किलोमीटर पर घंटा, और बी टू आपको दिया गया है बी टू इक्वल टू चालीस किलोमीटर पर घंटा दिया गया है। अब ये हो गया आपका इतना। अब यहाँ से क्या है, पहले आपको डी वन दिया गया है, D one equal to D by two और D two equal to D by two, D by two हो गया। अब यहाँ से क्या करेंगे हम कि यहाँ से हम कर लेते हैं इसे टोटल दूरी क्या हो जाएगी, टोटल दूरी आपको ए से बी तक ही जाना है, ध्यान दीजिएगा ए से लेकर बी तक ही जाना है, इसके आगे आपको नहीं जाना है। तो ए से लेकर बी तक डी है तो आधी आधी दूरी D by two, D by two हो जाएगी, जोड़ेंगे आप तो ये आपका आ जाएगा डी। तो टोटल डी टी यानी डी, यहाँ से हम टोटल लिख देते हैं, टोटल हो जाएगा आपका कितना, डी टोटल आपका हो जाएगा डी, कुल दूरी डी है, इसे आप याद रखिएगा, ठीक। अब देखिए फिर से आप लिखिए औसत चाल का फॉर्मूला, औसत, आप देखिए मैं सही लिख रहा हूँ या गलत, औसत चाल बराबर क्या हो जाता है आपका, कुल दूरी, कुल दूरी बटे कुल समय, कुल समय, ठीक, इतना आपका हो जाता है, ये आप याद रखिएगा। अब फिर से आप क्या करेंगे, पहले आप इसे ऊपर लिखे रहेंगे क्योंकि क्वेश्चन करते समय आपको कोई दिक्कत ना हो, ठीक। तो इसे आपने लिखना है। अब लिखने के बाद क्या करेंगे आप यहाँ से कि <clears throat> यहाँ से कुल दूरी डी टोटल आपको पता है डी, तो यहाँ पर लिखेंगे डी हम, और अब लगाएंगे, देखिए कुल दूरी आपने लिख ली, बटे में समय, समय आपको नहीं दिया गया है तो समय के लिए मैंने आपको पहले जैसे बताया कि आपको इसे ही फॉलो करना है, ठीक। दूरी बटे चाल, तो पहली दूरी कितनी थी आपकी, डी बाई टू थी, यहाँ से आप देख सकते हैं पहली दूरी थी आपकी D by D by two और बटे में क्या थी आपका, चाल थी, पहली चाल थी साठ किलोमीटर पर घंटा हो गया, प्लस में दूसरी दूरी आपकी क्या थी, वो भी डी बाई टू थी और चाल थी चालीस किलोमीटर पर घंटा। अब आप देखेंगे क्या कि डी बाई टू, देखिए जो आपने यहाँ पर मैंने डी बाई टू लिखा है, इसे अगर मैं चाहूँ तो मैं कुछ इस तरह से भी लिख सकता हूँ। देखिए जो डी बाई टू है इसे मैं बराबर करके लिख सकता हूँ डी बाई टू, एक ही बात हुई, कोई दिक्कत नहीं है। आपने यहाँ से देखा D by two, D by two आपको कॉमन दिख रहा है, तो यहाँ से ऊपर डी एक है, इसे रहने दीजिए। अब यहाँ से आप क्या कीजिए, इस डी बाई टू को कॉमन कर लीजिए दोनों से, डी बाई टू हो गया आपका यहाँ से कॉमन। अब यहाँ से डी बाई टू की जगह पर क्या बचा, एक बचा, और नीचे क्या बचा, साठ बचा बचा। अब यहाँ से क्या होगा, जो दूसरा डी बाई टू है प्लस करेंगे यहाँ से, तो ये हो जाएगा D, sorry D by two तो कॉमन हो गया, तो यहाँ पर भी क्या बचा आपका, एक बचा, और नीचे क्या बचा आपका, चालीस बचा, बच गया। ये देखिए इतना काम आपका हो गया। अब इसके बाद क्या करना है आपको, यहाँ से करना है आपका, आपको इन दोनों का एलसीएम। तो पहले देखिए यहाँ पर डी है, डी से डी हमने कर दिया कैंसिल, टोटल आपका बच गया क्या, यहाँ से ऊपर बच गया एक और नीचे बच गया। अब यहाँ से आप ब्रैकेट खोलेंगे, दोनों में दोस्तों गुणा कर देंगे, एक बटे साठ दूनी एक सौ बीस प्लस चालीस दूनी अस्सी, एक बटे अस्सी, ठीक, ये आपका हो गया गुणा। अब आपको इसे हल करना है। देखिए कुछ किया नहीं मैंने, जो भी मान सबसे पहले आपको सब चीज़ यहाँ से ज्ञात कर लेनी है, इस फॉर्मूले को देख लेना है और इस फॉर्मूले को देख लेना है, ये जो भी चीज़ इसमें रिक्वायर्ड है सब आपको लिख लेना है, फिर इसमें आपको टोटल रख देना है, उसे आपका आंसर आ जाएगा।
एलसीएम आपको लेना आता ही होगा। एलसीएम अब आप यहाँ से लेंगे तो आपका आ जाएगा एलसीएम, यहाँ पर बराबर लगाते हैं एक बट्टे नीचे आ जाएगा, ये हो जाएगा अस्सी, ये हो जाएगा आपका ऊपर, टोटल आपका एलसीएम आ जाएगा दो सौ चालीस, दो सौ चालीस, इसे आप लेकर देख लीजिए, आठ त्रिक चौबीस तो तीन हो जाएगा और ये हो जाएगा दो प्लस दो, क्योंकि तीन बार जाएगा दो सौ चालीस और एक सौ बीस दूनी दो सौ चालीस तो तीन दो पाँच। अब ये हो जाएगा आपका ऊपर, मैंने अभी आपको पहले बताया तीसरे नंबर की चीज़ पहले नंबर पर जाती है, दूसरे नंबर की चीज़ दूसरे नंबर पर आती है, ठीक। ये और यहाँ से क्या करेंगे अब दो सौ चालीस बटे दो सौ चालीस बटे तीन दो, ये तो ऊपर चला गया, लेकिन ये चीज़ यहीं पर रहेगा, ये कहीं पर नहीं जाएगा, पाँच, तो पाँच चौक भाग करेंगे, पाँच चौक बीस, अब यहाँ पर क्या बचा है चार जीरो पाँच अट्ठे चालीस अड़तालीस, सब कुछ आपको किलोमीटर में दिया गया है तो आपको आंसर आ जाएगा forty eight kilometre per hour, forty eight kilometre per hour. तो देखिए कितनी आसानी से हमने पांच क्वेश्चंस कर लिया। किसी भी क्वेश्चन में आपको कोई भी दिक्कत हो रही है तो कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा। हम मिलेंगे ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।